नमस्कार स्वागत आप सभी का एक बार फिर से हमारी चैनल में दोस्तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि सुसान सिंग राजपूत केस में दोस्तो CBI की टीम में अभी अभी कुछ लोगों को गिरफतार किया है जिसके बाद CBI की टीम अभी केस की तहर तक जाने की कोशिस कर रही है क्योंकि CBI की टीम कुछ सक है कि सुसान सिंग राजपूत के साथ जो कुछ भी हुआ है उसमें इनी लोगों का हाथ है आपको पता होगा सुसान सिंग राजपूत केस में CBI, NCB और तमाम तरह की जांच इजिंसियों ने हर तरह से हर समभब परियास किया कि कैसे भी करके सुसान सिंग राजपूत केस को सुलझाया जा सके लेकिन दुर्भागे ये रहा है कि अभी तक इतना सब कुछ करने के बाद भी हमारे सुसान को इंसाफ नहीं मिला है लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दे क्यूंकि सुसान सिंग राजपूत केस को सुलझाने के लिए जाच इनिंसियां आज भी ततपर है ऐसे में एक बात तो पुरी तरह से पक्की है कि CBI की टीम इत्ता असानी से इस केस में हार नहीं मानने वाली है CBI की टीम दिन रात की महनत कर रही है और हर हाल में CBI ने कसम खालिया है कि सुसान सिंग राजपूत केस को सुलझा करी ही रहेगी ऐसे में दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब जो हमारी CBI की टीम है न वो बहुत ही सकती के साथ कुछ लोगों से पूश्टाच करने वाली है और ये इन्वेस्टिकेशन इतनी तगडी होगी कि आप सभी देखने वाले हैं कि कई सारे लोग गिरफताद हुने वाले हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हो सकता है एक बार फिर से रिया चकवर्दी सिद्दात पिठानी सेमौल मिरांडा संदीप सिंग और तमाम लोगों से जो भी सुसान सिंग राजपूत के करीबी होने का दावा करते हैं इनसे भी पूश्टाच की जाए और प